Welcome back to the entertainment lab. और इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं hotstar की news TV series Rudra the edge of darkness के बारे में, जिसमें Ajay Devgn मेन लीड में है। और इस वीडियो में हम उसके बारे में बात करेंगे और लास्ट में उसकी ENDING पे भी एक नजर डालेंगे और इसकी आगे आने वाले सीजन की पॉसिबिलिटी के बारे में भी हम देखेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें तो ऐसी वीडियो आपसे मिस नहीं होंगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं शो की एक समरी से। डीसीपी Rudra, जो कि Ajay Devgn ने प्ले किया है, वो किसी केस के बारे में किसी सस्पेक्ट को पूछताछ कर रहे होते हैं, जिसके कारण वो गिर के कोमा में चला जाता है हॉस्पिटल में। इसके बाद Rudra पे इंक्वायरी बैठती है और कुछ महीने के बाद का सीन स्विच हो जाता है। अब Rudra की जो बीवी होती है शाइला, वो उसे छोड़ के चली जाती है और उसका एक नया बॉयफ्रेंड बन जाता है राजीव नाम का। ये छह एपिसोड की सीरीज में कुछ अलग अलग केसेस भी चलते रहते हैं और Rudra पे साथ साथ इंक्वायरी भी चलती है, बट उस वो केस सॉल्व भी कर रहा होता है। इसी सिलसिले में वो आलिया से मिलता है, जो कि एक बहुत ही ब्राइट और अट्रैक्टिव वुमेन होती है, जिसने अपने पेरेंट्स और डॉग को मार दिया था, जो कि इस शो का फर्स्ट केस होता है। वो भी क्रिमिनल माइंडेड होती है और बहुत चालाकी से उसने सारे सबूत भी मिटा दिए होते हैं। बस Rudra को पता होता है बात और किसी को नहीं, लेकिन सबूत ना मिलने की वजह से कोई कुछ नहीं कर पाता। लास्ट में कुछ केसेस के बाद एक डायमंड का केस आता है और जो Rudra का बेस्ट फ्रेंड होता है गौतम, वो वहां पे पलटी मार जाता है। वो डायमंड लेके और जेके को मार देता है। Rudra उसे बचाने की कोशिश करता है और गौतम को अपनी गन भी दे देता है जिसपे उसके फिंगरप्रिंट होते हैं, लेकिन गौतम यहाँ पे डबल क्रॉस खेल जाता है। वो डायमंड तो अपने लॉकर रूम में रख देता है, लेकिन फिर उसका शाइला के घर जाता है। वहां पे कुछ बात होती है, उसके बाद वो शाइला को शूट कर देता है और ये सब बात Rudra फोन पे सुन लेता है। तो अब आते हैं इसके फाइनल एपिसोड पे और इसकी ENDING के बारे में। सो, Rudra का घर जो है एकदम खाली मिलता है और Rudra की वाइफ शाइला मरी हुई मिलती है और सबका ध्यान जाता है कि Rudra ने ही ये सब किया है। राजीव जो उसका बॉयफ्रेंड होता है वो भी शाइला की बॉडी देख के बुरी तरीके से टूट जाता है। फिर गौतम को बुलाया जाता है ब्रीफिंग के लिए, लेकिन गौतम को इस केस से हटा दिया जाता है और रमन को इस केस पे लाया जाता है कि वो Rudra को पकड़े। तो तभी Rudra गौतम को फोन करता है और उसे धमकी देता है कि वो उसे मार के रहेगा। दीपाली जो उनकी हेड होती हैं वो राजीव से इंटरोगेट करती हैं और Rudra के बारे में कुछ पता लगाती हैं, लेकिन ऐसा कुछ पता लगता नहीं है। बाद में Rudra पहुंचता है आलिया के घर और उससे हेल्प मांगता है और उसे सब बताता है। आलिया उसकी मदद करने में तैयार जाती है। फिर उसके बाद वो ब्लॉक 17 जाते हैं जहाँ पे मर्डर हुआ होता है और वहाँ पे एक गन मिलती है जिस पे Rudra के फिंगरप्रिंट थे, जो कि गौतम ने प्लांट की थी। इसके बाद कुछ ड्रामेटिक सीन होते हैं और Rudra और आलिया किस तरीके से रमन से वो गन निकाल लेते हैं और फिर फेंक देते हैं। सबको पता लगता है कि Rudra ने गन छुपा ली है और गन फेंक दी है, तो सबका शक जो होता है वो Rudra पे और बढ़ जाता है। दीपाली फिर जो जूनियर नया होता है प्रबल, उसे इंक्वायरी करती है कि Rudra ही था जिसने वो असॉल्ट किया था और गन चुराई थी, तो वो कह देता है कि मुझे नहीं पता, शायद हो भी सकता है, लेकिन यहाँ पे मामला बिगड़ जाता है। फिर राजीव से Rudra मिलता है और उसे सच बताता है। फिर वो उसे कहता है कि एग्जैक्ट आठ पंद्रह पे वो पुलिस स्टेशन जाए और वहां से जो गौतम के लॉकर है वहां जाके वो हीरे निकाल लाए। और इधर वो गौतम को फोन करके वीटी स्टेशन बुलाता है। बात होती रहती है और गौतम Rudra को थोड़ा सा इरिटेट कर देता है जब उसे पता लगता है कि हीरे उसने चुराने के लिए उसे भेजे हैं। तभी ऊपर से स्नाइपर Rudra पे शूट करने वाले होते हैं कि प्रबल उसे बचा लेता है। गौतम जब पुलिस स्टेशन पहुंचता है तब देखता है कि राजीव वहां से डायमंड लेके भाग चुका है।
रमन को भी रियलाइज होता है कि गौतम ही का मेन कल्प्रिट है और वो जाके दीपाली को बताता है। फिर राजीव को फॉलो करते करते गौतम Rudra तक पहुंचता है और वहां पे दोनों में कन्फ्रंटेशन होती है, जिसके बाद गौतम Rudra को चाकू से मार देता है। लेकिन इससे पहले कुछ लीथल हो, आलिया आती है और गौतम को शूट कर देती है। फिर वहां पे कॉप्स भी पहुंच जाते हैं और यहीं पे शो खत्म हो जाता है। तो यहाँ पे तो ऐसा दिखाया गया है कि उसके शूट करते ही आलिया के शो खत्म हो जाता है, तो आलिया के पकड़े जाने के ज़्यादा चांसेस हैं। लेकिन ये भी हो सकता है कि उसने सेल्फ डिफेंस में किया हो, क्योंकि गौतम Rudra पे अटैक कर रहा था और गौतम ही मेन कल्प्रिट था, ये सबको पता लग गया था। सो आलिया छोड़ सकती है इसके बाद। लेकिन अब नेक्स्ट सीजन में क्या होगा ये काफ़ी बड़ी बात है, क्योंकि यहाँ पे सीन सारे सॉर्ट हो गए हैं। तो शायद इसका प्रीक्वल दिखाया जाए और Rudra की बेटी की जो केस था उसके बारे में हम देखें, क्योंकि बहुत सी कहानियाँ हमें हिंट दी जा रही थी कि इससे पहले कुछ खतरनाक हुआ था, जिसकी वजह से Rudra और शाइला में भी दूरियां बनी थी। तो ये सब चीज़ें अभी बहुत स्टोरी बाकी है जो हम दिखा सकते हैं, बट यहाँ तक की जो स्टोरी थी वो प्रॉपर ENDING के साथ खत्म हुई है और कोई क्लिफ हैंगर उन्होंने नहीं छोड़ा है। सो, अभी तो राजीव को अपनी नौकरी वापस मिल जाएगी और आलिया भी आगे आने वाले सीजन में काफ़ी बड़ा रोल प्ले।